Hello guys, चलो हम लोग R R B N T P C की बात करते हैं जिसकी वैकेंसी जो है निकल चुकी है। और सबसे बड़ी बात है कि हमें पता लगाना है कि इसकी जो है वैकेंसी कितनी आई है। सबसे पहले ये railway की वैकेंसी है और इसकी जो है टोटल जो है वैकेंसी, अगर हम लोग बात करते हैं वैकेंसी की, तो इसकी जो है उन्नीस हज़ार जो है आ, प्लस वैकेंसी आई है, अराउंड अराउंड उन्नीस हज़ार उन्नीस हज़ार नौ सौ सॉरी नौ सौ लगभग इसकी वैकेंसी निकल चुकी है और आगे भी जो है इसकी बढ़ने की संभावना है। और सबसे पहले इसकी बात करते हैं इसके फॉर्म अप्लाई, जो इसके फॉर्म जो है अप्लाई कब से होंगे, इसके फॉर्म अप्लाई कब से होंगे, तो दस से पंद्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस, दस से पंद्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस से के आसपास जो है इसके फॉर्म भी भरे जा सकते हैं। मतलब पूर्ण अनुमान नहीं है, बस मैं रफ आइडिया बता रहा हूँ, ठीक है। पंद्रह अगस्त एस्टिमेटेड डेट जो था, एस्टिमेटेड डेट जो था वो पंद्रह अगस्त था आने का, बट ये किसी कारणवश जो है लेट हो गया। क्या हो गया? लेट हो गया। तो लेट हो गया क्यों? क्योंकि इसके पीछे रीज़न है, पिछले भी बहुत सारे एग्जाम्स जो है अभी कवर नहीं हुए हैं। चलो अब हम लोग जो है बात कर लेते हैं कि मतलब किस किस ग्रेड पे निकला है। तो ग्रेड ग्रेड तो जैसे कि मान लो कि कौन से ग्रेड का, तो ग्रेड टू का, थ्री का और फोर का, फाइव का और सिक्स ग्रेड का ये जॉब निकला है, ठीक है। और सबसे बड़ा ग्रेड होता है ये, क्या होता है? सबसे बड़ा ग्रेड, सबसे बड़ा पोस्ट जो है सिक्स का सिक्स का होता है। इसमें कौन सी पोस्ट मिलती है? Sub inspector, two star, sub inspector, sub inspector post जो है इसी में मिलती है, ठीक है। और ये जो होते हैं छोटा पोस्ट होता है इसमें, और ये क्लर्क वाली होती है, ठीक है। तो अब इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगती है? क्वालिफिकेशन फिकेशन कौन सी कौन सी मांगती है? इसमें ट्वेल्थ भी चलेगा और कुछ पोस्ट के लिए ट्वेल्थ भी चलेगा और जो है इसमें ग्रेजुएशन भी चलेगा, ट्वेल्थ भी चलेगा और ग्रेजुएशन भी चलेगा। तो इसमें जो है लगभग ट्वेल्थ में जो लगभग चौंतीस सौ चौंतीस सौ पोस्ट के आसपास में पोस्ट आई है, ठीक है, पोस्ट आई है। और इसमें जो है लगभग सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार प्लस पोस्ट है, ठीक है। और कुछ में टाइपिंग भी है। टाइपिंग या सर नो, टाइपिंग भी मांग रही है क्या? सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है टाइपिंग, टाइपिंग तो कुछ पोस्ट के लिए, कुछ पोस्ट के लिए है, ठीक है, तो कुछ पोस्ट के लिए है। तो इतनी जो जानकारी जो है हम मैंने बता दी कि वैकेंसी जो है उन्नीस हज़ार प्लस आएगी। फॉर्म अप्लाई जो है दस से पंद्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस तक आएगा। पंद्रह अगस्त को आना था, लेट हो गया। ग्रेड दो तीन चार पाँच छः ग्रेड पे निकलेगी। सबसे बड़ा पोस्ट जो है छः नंबर का होगा, सब इंस्पेक्टर का होगा। और क्वालिफिकेशन जो है, क्वालिफिकेशन जो है इसकी इतनी होगी ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन, ट्वेल्थ में चौंतीस सौ पोस्ट के आसपास आएगी, ग्रेजुएशन में सत्रह हज़ार पोस्ट के आसपास जो इसमें आएगी। और टाइपिंग कुछ पोस्ट के लिए टाइपिंग भी देनी होगी। और सबसे बड़ी बात करते हैं इसमें एज की, एज उम्र, उम्र कितने लोग तक भर सकते हैं? तो जनरल वाले जो होते हैं वो तीस के एज तक भर पाएंगे, और ओ बी सी वाले जो हैं वो लगभग लगभग तैंतीस के, और जो एस सी या एस टी वाले जो हैं इसको लगभग लगभग जो है आ, आपका जो है लगभग लगभग अड़तीस साल तक इसको भर पाएंगे, पैंतीस से अड़तीस साल तक इसको भर पाएंगे। तो एज हो गया, हर चीज़ हो गया। तो अब हम लोग जो है फटाक देके यहाँ पे एक लाइन खींचते हैं और हम लोग बात कर लेते हैं सिलेबस की। किसकी बात कर लेते हैं? सिलेबस, सिलेबस की बात कर लेते हैं। तो हम लोग बात कर लेते हैं तो टीयर वन की, टीयर वन की बात कर लेते हैं। तो टीयर वन में जो है मैथ्स आएगा, रीजनिंग होगी, मैथ्स होगी, रीजनिंग होगी, और और जो है इसमें जी ए होगा। जी ए इसी में आपका जी के, जी एस, करंट अफेयर सब आ जाता है, ठीक है। और क्वेश्चंस जो होंगे इसमें तीस क्वेश्चंस होंगे, इसमें भी तीस क्वेश्चंस होंगे, चालीस होंगे, यानी कि आपका सौ क्वेश्चन होगा। और मार्क्स जो होंगे आपके ये भी तीस मार्क्स के होंगे, ये भी तीस मार्क्स के होंगे, ये चालीस मार्क्स के होंगे, यानी सौ मार्क्स के ही होंगे, ठीक है। ये जो है क्वालिफाइंग है, क्या है? क्वालिफाइंग है, क्वालिफाइंग है। और टीयर टू की बात कर लेते हैं, टीयर टू की बात कर लेते हैं। तो इसमें मैथ्स आएगा और रीजनिंग भी आएगी, रीजनिंग भी आएगी और इसमें भी जी आएगा। तो टीयर टू क्या है, थोड़ा सा वेटेज जो है इसमें बढ़ जाएगा। तो जैसे कि अब मैं बात कर लेता हूँ, इसमें जो है पैंतीस क्वेश्चन आएंगे, पैंतीस रीजनिंग आएगी और पचास की ये हो जाएगी, तो टोटल एक सौ बीस हो गया, एक सौ बीस हो गया। मार्क्स भी कितने होंगे, उतने ही होंगे क्वेश्चन, और मार्क्स भी कितने होंगे, पैंतीस होंगे, पैंतीस होंगे, पचास होंगे, एक सौ बीस लाना होगा, ठीक है। तो अगला जो है अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा नेक्स्ट में। तो एक चीज़ याद रखना, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले बता दूं कि एक नोट डाउन कर लेना। नोट नोट में क्या लिखवाने वाला हूं कि टीयर टू जो है, टीयर टू जो है सब पोस्ट के लिए अलग अलग एग्ज़ाम होगा। यानी अगर आप ग्रेड अलग अलग ग्रेड डाल रहे हो, यानी इन ग्रेडों में डाल रहे हो, तो इनके लिए जो है अलग अलग से एग्ज़ाम आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो इतना बात समझ में आ गया। तो <clears throat> उसके बाद जो है मैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, थोड़ा सा मेडिकल होगा बस, उसके बाद जो है सारा का सारा काम ख़त्म। तो ये है टोटल आपका R R B N T P C का सिलेबस और अप्लाई का तरीका, और कि कैसे अप्लाई होगा, कैसे क्या होगा, ठीक है। मैंने सारा चीज़ आपको डिटेल में बता दिया है और I hope कोई डाउट नहीं रहेगा। जब फॉर्म निकलेंगे मैं बता दूंगा कैसे भरना है, कैसे नहीं भरना है, ठीक है। स्टेशन मास्टर वगैरह सब इसी के पोस्ट है, ठीक है। तो तो घबराना नहीं है, अच्छे से तैयारी करनी है। और अगर आप बोलोगे तो मैं इसकी जो है बुक्स की कहाँ से जो है बुक्स लेना है, क्या करना है, अगर आप खुद से ले सकते हो अच्छी बात है, फ्री में तैयारी करनी तो मैं बता दूंगा। और बुक्स जो है सबसे सस्ती बुक्स कहाँ मिलेगी वो भी मैं बता दूंगा, ठीक है। तो मैं सबसे अगर आप कमेंट करोगे तो मैं एक वीडियो और लेते आऊँगा। तो मैंने सब इसमें डिटेल में बताया है। I hope आपको पसंद आया होगा। Thank you so much, bye bye. अब अगर हाँ।